तो प्रयागराज में हुए उमेश पाल हत्याकांड को एक महीने से ज्यादा हो चुका है, लेकिन आज भी पुलिस के हाथ खाली ही हैं। जांच में पुलिस की दर्जनों टीमें लगी हुई हैं। अलग अलग जगहों पर छापेमारी देखने को मिली। एसटीएफ की टीमें मुस्तैद हैं। कई राज्यों में पुलिस पहुंची, सैकड़ों संदिग्धों को हिरासत में लिया गया, लेकिन इसके बावजूद पुलिस कुछ खास हासिल नहीं कर पाई है।
उमेश पाल हत्याकांड की जांच के लिए बनी एसटीएफ एक महीने के अंदर अब तक 9 राज्यों में छापेमारी कर चुकी है। 4000 से ऊपर मोबाइल नंबर सर्विलांस पर लगाए जा चुके हैं। बिहार, उत्तराखंड, महाराष्ट्र, राजस्थान, दिल्ली, छत्तीसगढ़, झारखंड और पंजाब में दबिश दे चुकी है। उत्तर प्रदेश में भी एसटीएफ की टीम प्रयागराज, आगरा, बुलंदशहर, हरदोई, लखनऊ और मऊ में छापेमारी कर चुकी है। इसके साथ साथ नेपाल में भी 3 दिन तक एसटीएफ डेरा जमाए रही। अलग अलग राज्यों से 600 से ज्यादा संदिग्ध लोगों को हिरासत में लेकर पूछताछ की जा चुकी है। इतना ही नहीं, एसटीएफ एडीजी, 1 एसएसपी, 3 एएसपी, 4 डिप्टी एसपी और इंस्पेक्टर समेत 16 टीमें लगी हुई हैं। एसटीएफ भी है, मगर इस हत्याकांड में अब तक कुछ खास हासिल नहीं हो पाया है। हत्या में शामिल सभी प्रमुख अभियुक्त पुलिस के हाथ नहीं आ सके हैं। कब कब क्या क्या हुआ? 24 फरवरी उमेश पाल की हत्या हुई। 25 फरवरी एसटीएफ के एडीजी अमिताभ यश सहित कई अधिकारी मौके पर। 26 फरवरी पोस्टमार्टम रिपोर्ट आई। 27 फरवरी आरोपी अरबाज का इनकाउंटर। 6 मार्च विजय चौधरी उर्फ उस्मान का encounter. 8 March encounter specialist Anant Dev को प्रयागराज की कमान। 11 मार्च उत्तर प्रदेश से बाहर 9 राज्यों में छापेमारी। 12 मार्च एसटीएफ की बिहार में कई शूटरों पर छापेमारी। 13 मार्च लखनऊ में बरामद बंगाल नंबर की गाड़ी के आधार पर पुलिस बंगाल पहुंची। 14 मार्च सीनियर एसटीएफ और क्राइम ब्रांच की संयुक्त टीम ने की नेपाल में कई जगह छापेमारी। 15 मार्च गुजरात, छत्तीसगढ़, राजस्थान और पंजाब में संदिग्धों को हिरासत में लेने की कवायद जारी। हत्याकांड के बाद उमेश पाल की पत्नी जया पाल ने अतीक अहमद, उसकी पत्नी शाइस्ता परवीन, अतीक के भाई अशरफ, अतीक के 2 बेटों और करीबी गुड्डू मुस्लिम और गुलाम समेत 9 लोगों के खिलाफ केस दर्ज करवाया था, लेकिन इस मामले में अब तक सभी आरोपी गिरफ्तार नहीं हो सके हैं। हत्याकांड में शामिल अतीक अहमद के बेटे असद, खास गुर्गे अरमान, गुलाम, गुड्डू और साबिर को पुलिस लगातार तलाश रही है। इन पांचों आरोपियों पर इनाम की राशि 2.5 लाख रुपए से बढ़ाकर 5 लाख कर दी गई है, लेकिन अपराधी अब भी पुलिस की गिरफ्त से बाहर हैं।
उमेश पाल और 2 सिपाहियों की हत्या के तुरंत बाद अरमान, गुड्डू, असद, गुलाम फरार हो गए। मामले में शुरुआती दिनों में पुलिस की लापरवाही भी सामने आई है। इसी के चलते शूटरों को शुरुआत में यहां से निकलने का मौका मिला। सूत्रों के मुताबिक रिपोर्ट्स के अनुसार असद और गुलाम को छोड़कर सभी शूटरों ने 24 फरवरी की रात को चकिया इलाके में बिताया। इसके बाद अगले दिन वहां से फरार हो गए। पुलिस ने इस बीच घटना के बाद चकिया में अतीक के घर पर दबिश दी और अतीक के दोनों बेटों और शाइस्ता को हिरासत में लिया। हालांकि उसके बाद शाइस्ता फरार हो गई। शूटर लगातार लोकेशन बदल रहे हैं और पुलिस कई जगहों पर उनके बिल्कुल करीब पहुंचकर मायूस होकर वापस आई है। पुलिस का कहना है कि शूटर बेहद शातिर अंदाज में अपनी लोकेशन को लगातार बदल रहे हैं और उन्होंने किसी नजदीकी या संबंधी को फोन भी नहीं किया है। लिहाजा अनुमान लगाया जा रहा है कि वो बिल्कुल नए लोगों से मदद ले रहे हैं। अनुमान ये भी है कि अतीक ने पहले से ही शूटरों के फरार होने और उनके छिपने की प्लानिंग कर रखी थी। इसी के चलते पुलिस को इतनी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। Bureau report, Bharat express.
तो माफिया अतीक पर लगातार शिकंजा जारी है। अतीक और उसके सहयोगियों के घरों पर बुलडोजर प्रहार भी हो रहा है। अतीक के गिराए गए घर की जमीन जब खोदी गई तो नोटों का अंबार निकला। देखिए रिपोर्ट।
सरकार की जीरो टॉलरेंस की नीति है और उन माफियाओं के खिलाफ मिट्टी में मिलाने का काम उनको हमारी।
डॉन अतीक का मायालोक, गुनाह का सबसे बड़ा तिलिस्म, सुरंग में डॉन की ऐशगाह। गुजरात की साबरमती जेल से लाया जा रहा अतीक अहमद का काला साम्राज्य बेनकाब हो रहा है। ये डॉन अतीक के बाप के साम्राज्य का सबसे बड़ा अड्डा है। ये वही घर है जहां से माफिया फैमिली अपनी हुकूमत चलाती थी। असलहों और गुंडों की फौज के दम पर जिंदगी और मौत के फैसले लेती थी। अब आपको डॉन के कैश लोक की हर परत आपके सामने खोलेंगे। पुलिस की छापेमारी में 75 लाख रुपए कैश और 10 हथियार बरामद हुए हैं। पुलिस ने अतीक अहमद के उस अड्डे पर दबिश दी। अतीक की काली कमाई को बाहर निकालने के लिए कैश लोक में फावड़ा गैंती तक चलाने पड़े। इस कैश लोक में अतीक अपने बाप की कमाई छिपाता था, नोट और असलहों को छिपा कर रखता था।
जानकर आप हैरान हो जाएंगे कि डॉन अतीक के इस अड्डे पर खास टॉर्चर रूम बनाया गया। ये वो टॉर्चर रूम है जहां लोगों को यातना दी जाती थी। हुक्म न मानने वालों को अतीक जज बनकर सजा सुनाता था। कहा जा रहा है कि साल 2005 में उमेश के अपहरण के बाद उसे भी इसी टॉर्चर रूम में रखा गया था। माफिया फैमिली के इस रहस्य लोक में काली करतूतों के काले चिट्ठे छिपे हैं, कागजों का ढेर लगा है, सीक्रेट फाइल्स रखी हैं।
और जब से उत्तर प्रदेश में पूज्य योगी आदित्यनाथ जी ने कमान संभाली है, अपराधियों के खिलाफ ताबड़तोड़ कार्रवाई की जा रही है। अब तक 2500 करोड़ से ज्यादा की संपत्ति गुंडे माफियाओं की जब्त की जा चुकी है।
अभी तक इलाहाबाद प्रयागराज कांड के ऊपर अभी तक सरकार के द्वारा कोई ठोस कार्रवाई नहीं हो पाई है और जिन लोगों को पकड़ा जा रहा है वो सबके ऊपर संदेह हो रहा है कि न जाने लोग कौन लोग थे, क्या था।
उमेश पाल हत्याकांड की साजिश में शामिल अतीक के 5 और गुर्गों को गिरफ्तार किया गया है। इनके पास से 5 पिस्टल, 5 तमंचे, 1 मैगजीन, 112 कारतूस और 6 मोबाइल मिले हैं।
इन 5 व्यक्तियों के नाम हैं नियाज अहमद, ये धूमनगंज प्रयागराज के हैं। मोहम्मद सजर, धूमनगंज प्रयागराज। सजर कैश अहमद, धूमनगंज प्रयागराज। राकेश कुमार, कौशाम्बी पश्चिम शरीरा थाना के हैं। मोहम्मद अरशद खान उर्फ अरशद कटरा, कर्नल।
एक एक कर अतीक का काला साम्राज्य ढह रहा है। जिस अंदाज में हर रोज योगी की पुलिस दबिश दे रही है, ताबड़तोड़ एक्शन ले रही है, ऐसे में उम्मीद की जानी चाहिए कि इस केस के मास्टरमाइंड पुलिस की गिरफ्त में होंगे। Bureau report, Bharat express.
तो परत दर परत पूरा मामला खुल रहा है। 17 साल पुराने मामले में माफिया की घर वापसी भी हो रही है। उम्मीद यह है कि उमेश पाल को भी जल्द से जल्द इंसाफ मिले। बुलेटिन में इतना ही। आप देखते रहिए bharat express. नमस्कार।